आज हम इस video में एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताने वाले हैं कि अगर कोई भी पर्सन laptop या डेस्कटॉप कुछ भी यूज करता हो तो उसके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी कि इस सॉफ्टवेयर की मदद से हम क्या-क्या चीज़ अपना सिक्योर कर सकते हैं। और यहाँ पे इस सॉफ्टवेयर की सबसे अच्छी ये बात मुझे लगी कि इस सॉफ्टवेयर का यूज करके आप जो है आप अपनी विंडोज का क्लोन बना सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर ये मेरा laptop है, इसमें हार्ड डिस्क लगी हुई है। अब मुझे इसमें एक SSD install करनी है, लेकिन जब SSD हम इंस्टॉल करेंगे तो SSD की स्पीड का आनंद लेने के लिए हमें SSD में विंडोज डालना पड़ेगा। अगर विंडोज हम इंस्टॉल करते हैं तो डेटा हमारा सारा गायब हो जाएगा, जो भी एप्लीकेशन जो रहेगा सबको इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसमें बहुत सारा टाइम आपका लगने वाला है। तो यहाँ पे जो मैं सॉफ्टवेयर आपको बताने वाला हूँ, सॉफ्टवेयर की मदद से आप इस पूरी विंडोज को क्लोन बना के हम सॉफ्टवेयर की मदद से इस SSD में डाल देंगे। फिर यहाँ पे SSD को जैसे अपने laptop में लगाएंगे, पूरा एजेटिक जो भी सॉफ्टवेयर, जो भी विंडोज, जो एप्लीकेशन या फिर जो भी ब्राउजिंग हिस्ट्री यहाँ पे रहेगी, एक्यूरेट टोटल का टोटल आपका कॉपी हो जाएगा क्लोन के माध्यम से सॉफ्टवेयर के द्वारा जो हम करेंगे। तो ये बहुत से लोगों को काम आने वाली जो मैं इस video में आगे स्टेप बताने वाला हूँ। और इसके अलावा इस सॉफ्टवेयर में और भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो मैं आपको इस video में बताऊंगा। और इसके साथ मैं इस video में स्टेप बाय स्टेप ये भी आपको बताने वाला हूँ किस तरह से मैं इस laptop की विंडोज का क्लोन बना के सॉफ्टवेयर के माध्यम से इस SSD drive में ट्रांसफर करूंगा। फिर उसके बाद SSD drive किस तरह से मैं अपने इस laptop में लगाऊंगा, फिर मैं आपको चेक कराऊंगा ये जो विंडोज है, विंडोज के सारे एप्लीकेशन, सारी चीजें यहाँ पे मेरी इस SSD में कॉपी हुई, कॉपी होने के बाद ओपन हो रही कि नहीं हो रही है। तो बने रहिए हमारे साथ इस video में स्टेप बाय स्टेप इस सॉफ्टवेयर के बारे में। और इसके साथ जो है यहाँ पे मैं ये चीज आपको करके दिखाने वाला हूँ, इसमें डेटा ट्रांसफर करके इसको इसमें लगा के भी डिटेल में आपको जानकारी मिलने वाली किस सॉफ्टवेयर के माध्यम से कैसे उसको डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, फिर उसके बाद आगे का प्रोसेस कैसे करना है, कैसे हमें SSD को कनेक्ट करना है, कैसे क्लोन बनाना है, फिर क्लोन बनाने के बाद इस laptop में लगी हुई हार्ड डिस्क को कैसे निकालना है, फिर SSD को कैसे लगाना है, फिर हमें कैसे चेक करना है, सारी डिटेल स्टेप बाय स्टेप आपको डिटेल में मिलने वाली है। तो प्लीज video स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं इस video में मैं आपको क्या-क्या बताने वाला हूं। यहाँ पे मैं पहले आपको एक सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा जो कि वो डाउनलोड करके आपको इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, जिसका नाम है aomei backupper software, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर के माध्यम से सॉफ्टवेयर मिलने वाले सारे फीचर्स के बारे में पहले मैं बताऊंगा आपको। फिर उसके बाद उस सॉफ्टवेयर का यूज करके बिल्कुल फ्री में आप अपनी विंडोज को अगर जो है किसी अदर ड्राइव में ट्रांसफर करना चाहते हैं क्लोन बना के, तो वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो बिना किसी देरी के चलते हैं अपने laptop की स्क्रीन पर, वहां पे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूं किस तरह से हमें सॉफ्टवेयर को पहले डाउनलोड करना है और फिर वहां पे मैं आपको सॉफ्टवेयर का फीचर्स भी बताता हूं, क्या उस सॉफ्टवेयर का यूज है, कैसे आप उसको यूज कर सकते हैं। अगर क्लोन नहीं बनाना चाहते हैं तो अदर किस तरीके से उसको यूज करके आप अपने पीसी के डेटा को सिक्योर कर सकते हैं।
तो यहाँ पे अपने laptop के स्क्रीन पर आ चुके हैं, तो अपने laptop या कंप्यूटर जिसमें भी आप ये स्टेप करिएगा उसमें इंटरनेट कनेक्शन कनेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर मैं एक जो है लिंक पिन कर दूंगा, जो कि कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर भी मिल जाएगा और video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक वो मिल जाएगा, जो कि aomei backupper software का लिंक रहेगा। यहाँ पे जैसे उस पर क्लिक करेंगे aomei backupper standard इस पेज पे आप आ जाएंगे 6.9.2। यहाँ पे फ्री वर्जन है ये बिल्कुल हमारा, जो कि हमारा aomei backupper का वर्जन है, स्टैंडर्ड वर्जन ये। यहाँ पे फिर थोड़ा सा आप ड्रॉप डाउन करिएगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा डाउनलोड फ्रीवेयर, तो यहाँ पे आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना। अगेन दूसरा पेज आपके सामने आ जाएगा, यहाँ पे कुछ आपको सेल वगैरह मिल जाएगी, तो इसको आप चाहें तो यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉप डाउन करिएगा, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन अगेन आपको मिल जाएगा, फिर इस पे आपको क्लिक करना है। ये फाइल आपकी डाउनलोड होने लगेगी। बहुत ही छोटी सी फाइल है, यहाँ पे देख सकते हैं 122 MB की ये करीबन हमारी फाइल है। तो यहाँ पे डाउनलोड हो जाने दीजिए। यहाँ पे फाइल हमारी डाउनलोड हो गई तो शो इन फोल्डर कर देते हैं इसको, और यहाँ से इंस्टॉल करने के लिए डबल क्लिक कर देते हैं। ब्राउजर को हम मिनिमाइज कर देते हैं। जैसे डबल क्लिक करेंगे यस या नो का ऑप्शन पूछेगा थोड़ी देर बाद, तो आपको यस कर देना है इंस्टॉल करने के लिए। मैंने यस कर दिया है। अब ओके करना है आपको। अब यहाँ पे आपसे पूछा है स्टैंडर्ड एडिशन के लिए, जो कि फ्री वाला है, तो इसके लिए स्किप कर देना। अगर आपको प्रो एडिशन करना है तो प्रो में जो है आपको काफ़ी सारे और फीचर्स यहाँ पे मिल जाएंगे, देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे स्टैंडर्ड एडिशन जो कि हम अभी इंस्टॉल करने वाले हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है, इसमें आपको बैकअप एंड रिस्टोर मिल जाएगा, basic backup, restore and clone का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे ये दो ऑप्शन आपको मिलेंगे इस स्टैंडर्ड वर्जन में। अगर यहाँ पे प्रो एडिशन आप बाई करते हैं तो प्रो में सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। फिलहाल हम इसको स्किप कर देते हैं क्योंकि स्टैंडर्ड से हमारा काम चल जाएगा। आपको अगर रिक्वायरमेंट होगी तो आप अपने हिसाब से बाई कर सकते हैं। फिर उसके बाद इंस्टॉल now पे क्लिक करना है। यहाँ पे aomei backupper का यूज करके जो है आप अपने डेटा को सेव कर सकते हैं, सिक्योर कर सकते हैं। जैसे कि आप अपने यहाँ पे यूजर्स का बैकअप ले सकते हैं, अपने कंप्यूटर में सिस्टम का बैकअप, डिस्क का बैकअप या पार्टीशन का कह लें बैकअप। इसके साथ इन सारी चीज़ों का बैकअप लेने के बाद चाहे तो यहाँ पे क्लाउड ऑप्शन भी है, क्लाउड पे आप सेव कर सकते हैं। इससे आप अपना टाइम भी बचा सकते हैं और डेटा को और सिक्योर कर सकते हैं। और इसके साथ अपने डेटा को रिट्रीव करना चाहें, डिस्क को रिट्रीव करना चाहें तो आसानी से कर सकते हैं। और इसके साथ यहाँ पे system restore, disk and partition और selective recover file, one click recovery, ये सारे ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे किसी भी फाइल का अगर बैकअप आपने लिया है तो अगर वो फाइल लॉस्ट हो जाती है तो उसको दोबारा से रिकवर कर सकते हैं। और यहाँ पे क्लोन भी बना सकते हैं, अपने डिस्क का, अपने पार्टीशन का क्लोन भी बना सकते हैं, जो कि मैं इस video में आपको क्लोन बना के दिखाने भी वाला हूँ। तो यहाँ पे हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद एंजॉय now पे हमें क्लिक कर देना है, फिर सॉफ्टवेयर हमारा ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे सॉफ्टवेयर का इंटरफेस कुछ इस तरह का आपके सामने आएगा। यहाँ पे देखिए मैसेज आएगा, यहाँ पे फ्लैश सेल चल रही है कुछ इस सॉफ्टवेयर की। अगर आप यहाँ से बाई करना चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे Don't show again पे क्लिक करके यहाँ पे क्लोज कर सकते हैं यहाँ से। अब यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ aomei backupper में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे। आप यहाँ से बैकअप वगैरह लेना चाहें तो बैकअप ले सकते हैं, या बैकअप वाले ऑप्शन पे आके कई सारे यहाँ पे सिस्टम बैकअप, वन की recovery backup, disk backup, partition backup, file backup, कई सारे बैकअप दिए हैं। आप अपने पूरे सिस्टम का भी बैकअप ले सकते हैं, फाइल का भी बैकअप ले सकते हैं, पार्टीशन के हिसाब से बैकअप लेना चाहें पार्टीशन या डिस्क के हिसाब से आप बैकअप लेना चाहें तो अलग अलग ऑप्शन यहाँ पे दिए हैं। और यहाँ पे मैंने पहले आपको बताया था जो कि हमने फ्री वर्जन यूज किया, तो फ्री वर्जन में दो ही चीज़ हमें मिला था। तो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको यूज करने के लिए आपको इसका लाइसेंस बाई करना पड़ेगा। और इसके बाद रिस्टोर का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे कोई चीज़ अगर बैकअप आपने लिया उसको वापस से रिस्टोर करना चाहें तो यहाँ से रिस्टोर कर सकते हैं। और इसके बाद हमारा क्लोन का ऑप्शन मिल जाता है। क्लोन में आपको तीन ऑप्शन दिखाएंगे, तीन में से एक ही हमारा यहाँ पे फ्री है जो कि डिस्क क्लोन है। बाकी पार्टीशन क्लोन और सिस्टम क्लोन अगर यूज करते हैं तो यहाँ पे आपसे लाइसेंस मांगेगा। तो यहाँ पे डिस्क क्लोन में मैं आपको बता दूं, जैसे मैं अपनी हार्ड डिस्क आपको दिखा देता हूँ, मेरी हार्ड डिस्क यहाँ पे पाँच सौ जी बी की तीन ड्राइव बनी हुई है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये चीज़ आप श्योर करिएगा, जैसे मान लीजिए आपकी हार्ड डिस्क अगर पाँच सौ जी बी की है और आप जो है डेटा उसमें रखे हैं करीबन जो है सौ जी बी का, तो आप जो है आपको वो SSD लगानी है जिससे सौ जी बी का आपकी पूरी हार्ड डिस्क में डेटा है। तो यहाँ पे हम एक सौ अट्ठाईस जी बी के SSD जो लगाएंगे तो उसमें आराम से ये कॉपी हो जाएगा, हमारा कोई दिक्कत नहीं करेगा। तो ये चीज़ जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको जो ऑप्शन मिल रहा है डिस्क क्लोन का मिल रहा है, पार्टीशन क्लोन का ऑप्शन नहीं मिल रहा। पार्टीशन क्लोन में अगर होता है हमारा तो पार्टीशन में हम अगर क्लिक करते तो एक ड्राइव हम जो है यहाँ पे सिलेक्ट करके उस, उसका क्लोन बना के अपनी SSD में ट्रांसफर कर सकते थे। जैसे मैं पार्टीशन क्लोन में आपको एक बार चेक भी करा देता हूँ। पार्टीशन क्लोन जैसे हमने ओपन किया, यहाँ पे मान लीजिए सी ड्राइव हमारा है, इस विंडोज को हमें अदर ड्राइव में कॉपी करना है, तो यहाँ पे सोर्स पार्टीशन दिया। सोर्स पार्टीशन में हमें वो सोर्स सेलेक्ट करना है जिसको हम जो है क्लोन बना के अदर में ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो यहाँ पे जैसे सी ड्राइव विंडोज पे हमने क्लिक किया, विंडोज वाली ड्राइव पे इसको नेक्स्ट किया। अब यहाँ पे हमें ओके करना है। यहाँ पे परमिशन वगैरह मांग रहा है कि आप श्योर हैं कि इसका क्लोन बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पे इसे पढ़ लीजिएगा, अगेन यस कर दीजिएगा। अब यहाँ पे डेस्टिनेशन जो है पार्टीशन मांग रहा है, मतलब उस जो है ड्राइव को आपको कहाँ पे जो है क्लोन बना के आपको ट्रांसफ़र करना है। तो मान लीजिए इसी ड्राइव में मेरी जो एक ई ड्राइव है, ठीक है, वैसे आपको अदर ड्राइव लगा के आपको करनी चाहिए, मैं अभी आपको बताऊंगा, लेकिन एग्जांपल के तौर पर मैं अभी ऐसे बता देता हूं आपको। मेरी इस ड्राइव में मान लीजिए मैं इसको ट्रांसफ़र करना चाहता हूं, इसको कॉपी करके इसमें, तो यहाँ पे नेक्स्ट मैं कर दूंगा। फिर यहाँ पे वार्निंग वगैरह आ जाएगी कि आप श्योर हो जाइए कि इस ड्राइव का डेटा जो इसमें आपका जो है ट्रांसफ़र हो रहा है क्लोन बन के, तो इस ड्राइव में कोई डेटा तो नहीं, अगर डेटा होगा तो डिलीट हो जाएगा, तो ये चीज़ जरूर सेव कर लीजिए, अगर डेटा हो तो उसका बैकअप अलग लेकर रख लीजिए। तो यहाँ पे ओके जैसे करेंगे, फिर यहाँ पे बताएगा कि किस ड्राइव से यहाँ पे जो है किस ड्राइव में डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है क्लोन बन के हमारा, तो यहाँ पे दिखाएगा दोनों का साइज, कितना यूज साइज है, कितना टोटल साइज है दोनों का, यहाँ पे देख लीजिएगा। सोर्स पार्टीशन हमारा यहाँ था, यहाँ से उठ के डेस्टिनेशन पार्टीशन यहाँ पे हमारा क्लोन बन के जा रहा है। तो अगेन स्टार्ट क्लोन करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लाइसेंस मांग रहा है। तो ये चीज़ हमारा जो है प्रो वर्जन में काम करेगा, प्रो एडिशन में काम करेगा। अब यहाँ से हम बैक आ जाते हैं तो आपको समझ में आ गया होगा पार्टीशन क्लोन हमारा इसमें फ्री वर्जन में नहीं चलेगा, सिस्टम क्लोन भी नहीं चलेगा, यहाँ पे ऑलरेडी लिख के आ रहा है। डिस्क क्लोन में रह गया। डिस्क क्लोन में आपको बताता हूँ किस तरह से क्लोन बनाना है डिस्क क्लोन में। अब डिस्क क्लोन बनाने के लिए हमें एक डिस्क ले लेनी है जिसमें हमें इस विंडोज का पूरा क्लोन बना के इसमें ट्रांसफर करना है। तो ये चीज़ आप पहले श्योर हो जाइएगा कि जितनी जीबी का इसमें डेटा है टोटल आपके ड्राइव में, उससे ज़्यादा ही जीबी की आपकी SSD या हार्ड डिस्क जिसमें भी आप क्लोन बनाना चाहते हैं वो उतने ज़्यादा जीबी का होना चाहिए। जैसे मेरे जो है इसमें laptop में करीबन जो है पचास जीबी के आसपास टोटल डेटा है सी ड्राइव, तो मैंने यहाँ पे यूज किया है एक सौ अट्ठाईस जीबी की SSD. अब इसको हमें कनेक्ट करना है अपने laptop में यूएसबी पोर्ट में, वो कैसे कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको साटा टू यूएसबी केबल एक ले ली है। तो यहाँ पे साटा टू यूएसबी केबल मेरे पास मौजूद है, इसमें कुछ इस तरीके से आपको ये मिल जाएगा। इसको आपको इंसर्ट करना है इस SSD में। यहाँ पे SSD hard disk कुछ भी हो सकती है आपकी, तो उसके लिए कंफ्यूज मत होइएगा। और अगर मान लीजिए ये चीज़ आप डेस्कटॉप में अपने कर रहे हैं तो वहाँ पे जो है बड़ी हार्ड डिस्क होगी तो उसको आप जो है बड़ी सप्लाई से कनेक्ट कर दीजिएगा, उसका एडॉप्टर अलग आता है बड़ी हार्ड डिस्क का। तो यहाँ पे अब इसको सिंपल हमें कनेक्ट करना है अपने इस laptop की यूएसबी पोर्ट में। तो हमने यहाँ पे इस कनेक्ट कर दिया और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लाइट जल चुकी है। अब आपको ले चलते हैं अपने laptop की स्क्रीन पर। तो यहाँ पर अपने laptop की स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो पहले इसको मिनिमाइज़ कर लेते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं जो हमने SSD अभी लगाई वो शो कर रही कि नहीं कर रही this PC में। तो यहाँ पे SSD हमारे अभी नहीं शो कर रही है। तो SSD को शो कराने के लिए आपको this PC पे राइट क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऊपर से थर्ड नंबर पे मैनेज का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको डिस्क मैनेजमेंट में जाना है। फिर डिस्क मैनेजमेंट में देख लीजिएगा आपकी यहाँ पे हार्ड डिस्क और दूसरी ड्राइव जो आपने लगाई होगी वो भी शो कर जाएगी। ये पहले से मेरी हार्ड डिस्क कनेक्ट है जो कि चार सौ पैंसठ जी बी की यहाँ पे साइज़ दिखा रहा है, पाँच सौ जी बी की हार्ड डिस्क हमारी। SSD जो अभी हमने लगाई यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस जी बी का तो एक सौ उन्नीस जी बी शो कर रहा है। यहाँ पे अनलोकेटेड आ रहा है लोकेशन, तो यहाँ पे राइट क्लिक करना है, न्यू सिंपल वॉल्यूम पे क्लिक करना है, फिर next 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 again finish ये करते जाना। यहाँ पे ड्राइव का लोकेशन अलाउट हो जाएगा। यहाँ पे ड्राइव का लोकेशन अभी कुछ नहीं था इसलिए नहीं शो कर रहा था। अब इसको हम बंद कर देते हैं। अब this PC पे जाके देखते हैं जहाँ पे हमारी SSD शो करने लगी जो कि एक पार्टीशन इस पे बना हुआ है। अब इसको बंद करते हैं। अब यहाँ पे अपना aomei backupper software हम ओपन करते हैं। यहाँ पे सॉफ्टवेयर हमने ओपन किया। अब यहाँ पे भी एक बार इसको क्लोज करके दोबारा से ओपन कर लीजिएगा क्योंकि हमने अभी SSD बाद में कनेक्ट किया और सॉफ्टवेयर हमारा पहले से ओपन था। दोबारा से हम सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पे जाएंगे हम क्लोन में। अब यहाँ पे डिस्क क्लोन में हमें जाना है। अब यहाँ पे देख लीजिए दोनों ड्राइव हमारी शो कर रही है, डिस्क जीरो डिस्क वन। Disk zero हमारी पहले से laptop में जो लगी हुई है, डिस्क वन हमारी जो SSD हमने अभी क्लोन बना के जिसमें हम ट्रांसफर करना चाहते हैं वो लगाया है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो पूरी ड्राइव हमारी सिलेक्ट हो जा रही है। अब यहाँ पे आपके जितने पार्टीशन बने होंगे वो पार्टीशन और जो भी डेटा होगा उसको क्लोन बना के इसमें ट्रांसफ़र करेगा। अब सोर्स में हमें सिलेक्ट करना है वो ड्राइव जिसका डेटा हमें क्लोन बना के ट्रांसफ़र करना है। तो हमने जो laptop में हार्ड डिस्क लगी थी उसको सिलेक्ट कर लिया है। नेक्स्ट करते हैं।
अब यहाँ पे डेस्टिनेशन डिस्क दिखा रहा है, मतलब जो है कहाँ पे हमें ट्रांसफ़र करना है क्लोन बना के, तो हमें डिस्क वन में ट्रांसफ़र करना है। तो इस पर क्लिक करके इसको हमने सेलेक्ट कर लिया है। नेक्स्ट करते हैं। अब यहाँ पे देखिए वार्निंग दे रहा है, यहाँ पे चीज़ें आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे दिया है after this operation the existing partition on the destination disk will be overwrite और डिलीटेड। मतलब यहाँ पे बता रहा है जो भी डेस्टिनेशन डिस्क यहाँ पे हमने अभी चूज़ की ये वाली डिस्क, इसमें अगर कोई भी डेटा होगा वो डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर कोई डेटा हो तो उसका बैकअप आप ले लीजिए। यहाँ पे ये वार्निंग बता रहा है, अगर कोई डेटा नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, ओके कर दीजिए, मेरा कोई डेटा नहीं है, मैंने ओके कर दिया। अगेन ये पेज आपके सामने खुल जाएगा। अब यहाँ पे सोर्स डिस्क हमारी ये है, कहाँ से हमारा डेटा आ रहा है, टोटल कितनी साइज है उसकी। अब यहाँ पे देखिए पूरी हार्ड डिस्क पूरी ड्राइव कॉपी हो रही है, तो यहाँ पे पूरी डिस्क का साइज हमारा दिखा रहा है और यहाँ पे जो है इस SSD का पूरा साइज दिखा रहा है हमारा ये है। अब यहाँ पे अगर आपको देखना है कि मेरे हार्ड डिस्क में तीन पार्टीशन थे तो यहाँ पे कितने जीबी का पार्टीशन बनाएगा वो देखना है, तो यहाँ पे आपको एडिट पार्टीशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख लीजिए, अब यहाँ पे SSD में हमारी तीन ड्राइव क्रिएट होगी इस तरह से, जो कि पहली ड्राइव में जो है हमारा विंडोज जाएगा जो कि छियालीस जी बी का क्रिएट होगा, और दूसरा ड्राइव क्रिएट होगा हमारा बयालीस जी बी का। ड्राइव तो हमारा खाली था तो सी ड्राइव इसमें तीस जी बी का बना दिया है, तो ऑटोमेटिक ये एडजस्ट कर लेगा। बस यहाँ पे इतना ध्यान रखिएगा कि जितनी जी बी का डेटा बस उससे ज़्यादा जी बी का हार्ड डिस्क SSD रहनी चाहिए जिसमें भी आप जो है इस विंडोज को क्लोन बना के कॉपी करना चाहते हैं। अब यहाँ पे सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको कैंसिल कर देना है। अब यहाँ पे ध्यान रहे एक बात और, यहाँ पे अगर मान लीजिए आप जो है hard disk to hard disk copy कर रहे हैं तब तो आपको कोई सेटिंग नहीं करनी है, सीधे स्टार्ट क्लोन पे कर देना है क्लिक। अगर मान लीजिए यहाँ पे मेरी जैसे ये हार्ड डिस्क है और इसमें मैं SSD में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, तो यहाँ पे SSD पे आपको चेक करना है, तो यहाँ पे आपको SSD पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे साइज सेटिंग हमारी ओके हो गई। अब स्टार्ट क्लोन पे हमें क्लिक कर देना है और वेट करना थोड़ा टाइम तक। तो यहाँ पे हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाने दीजिए, तब तक हम इस video को फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। और यहाँ पे ध्यान रहे बीच में आप जिसमें भी अपने laptop अपने डेस्कटॉप जिसमें भी ये प्रोसेस आप कर रहे हैं वो बीच में ऑफ नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको ये प्रोसेस फिर से करना पड़ेगा। और यहाँ पे एक बात और ध्यान रहे कि अगर मान लीजिए आपकी हार्ड डिस्क या SSD में कोई भी डेटा है तो उसको फॉर्मेट करके ही लगाइएगा। यहाँ मैंने नई SSD लगाई थी, उसमें कोई डेटा नहीं था और ड्राइव भी हमने लोकेट किया था तो ऑलरेडी फॉर्मेट हो चुका था, इसलिए मैंने फॉर्मेट करके आपको नहीं बताया है। फॉर्मेट करने का सिंपल तरीका यही है कि ड्राइव पर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक जैसे करेंगे तो फॉर्मेट का ऑप्शन आ जाएगा, फॉर्मेट वहाँ पे फॉर्मेट कर लीजिएगा। तो जो भी ड्राइव आप इसमें लगाइएगा जिसमें आप क्लोन बना के कॉपी करना चाहते हैं तो उसको एक बार फॉर्मेट ज़रूर कर लीजिएगा, तभी ये प्रोसेस करिएगा। तो यहाँ पे वेट करते हैं जब तक हमारा ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाता। और बीच में आप जो है पीसी ऑफ मत कीजिएगा, कहीं भी यहाँ पे आपको कैंसिल वगैरह पे क्लिक नहीं करना। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो ऑटोमेटिक आपका ये प्रोसेस कंप्लीट होकर डन यहाँ पे आ जाएगा।
तब तक हम वेट करते हैं। तो यहाँ पे सक्सेसफुली हमारा क्लोन जो है बन चुका है हमारे SSD में। तो यहाँ पे फिनिश कर देंगे। इसमें करीबन SSD में हमारा क्लोन बनने में करीबन एक से डेढ़ घंटे के आसपास समय हमारा लगा है। तो यहाँ पे इसको हम फिनिश कर दिए हमने, इसको यहाँ से क्लोज करते हैं। अब यहाँ पे this PC open करके एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे कितनी ड्राइव क्रिएट हुई है। जैसे देख सकते हैं ये पहले मेरी हार्ड डिस्क थी जो laptop में अभी लगी हुई है, ये तीन ड्राइव और ये तीन ड्राइव मेरी SSD की है, जो कि ये ऑटोमेटिक क्रिएट करके यहाँ पे जो भी ये डेटा था हमारा विंडोज़ का जो है डेटा इसमें ट्रांसफ़र कर दिया। डी ड्राइव का डेटा यहाँ पे कुछ भी नहीं था तो डी ड्राइव का डेटा कुछ नहीं ट्रांसफ़र हुआ, यहाँ पे ब्लैंक आप देख सकते हैं। और यहाँ पे ई ड्राइव में जो डेटा था हमारा ये देख सकते हैं, यहाँ पे इस वाले ड्राइव में हमारा ट्रांसफ़र हो चुका है। तो यहाँ पे सारी फाइल सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो गई। तो अब हम इसको क्लोज करते हैं और अपने laptop में लगी हुई हार्ड डिस्क को निकाल के जो इस SSD में हमने क्लोन के माध्यम से डेटा कॉपी किया है इस SSD को लगाते हैं। फिर मैं आपको चेक कराता हूँ। ये सारे सॉफ्टवेयर जैसे अभी आप देख सकते हैं इंस्टॉल है, ये सब SSD में देखते हैं आ रहा है कि नहीं आ रहा और क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे SSD में हमारी शो कर रही है, सारी चीज़ें हम चेक करने वाले हैं। तो laptop को यहाँ पे अभी हम शट डाउन करते हैं। तो यहाँ पे हमने laptop को शट डाउन कर दिया और laptop से चार्जर निकाल दिया है। इसके बाद यहाँ पे जो SSD हमने कनेक्ट की थी साटा टू यूएसबी केबल के माध्यम से, SSD को भी हमने निकाल दिया है। अब यहाँ पे इस SSD को इसमें लगाने के लिए यहाँ पे हमें ओपन करना पड़ेगा ये पैनल। इसके लिए बैटरी को हमें निकाल देना है। इसके बाद इस पैनल के दो स्क्रू को आपको खोलना है इस स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से। अब यहाँ पे इस हार्ड डिस्क को हमें निकालनी है इस तरह से। फिर उसके बाद इस SSD को हमें लगा देना है। जैसे यहाँ पे निकालना था सेम इसी तरह से जाएगा, आप देख लीजिएगा और आराम से बैठाइएगा, कहीं जल्दबाजी मत करिएगा नहीं तो कुछ डैमेज हो जाएगा। आराम से इसको देख लीजिएगा, उसके बाद जो है इसमें इंसर्ट करिएगा। अब इस हार्ड डिस्क को रखते हैं हम साइड में। अब इस पैनल को कुछ इस तरीके से हम इसको पैक करते हैं। अब यहाँ पे फिर स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको टाइट कर देंगे। अब यहाँ पे laptop में हम बैटरी लगाते हैं और laptop को हम ओपन करते हैं। अब यहाँ पर हमने laptop अपना ऑन कर दिया है और laptop में SSD लगा दी है। वो SSD लगाई जिसमें हमने जो है क्लोन बनाया था। इस हार्ड डिस्क में मेरी पहले विंडोज़ थी, इस हार्ड डिस्क से जो है विंडोज़ को सॉफ्टवेयर के माध्यम से अपनी नई SSD में जो है क्लोन बना के कॉपी किया उसको। अब वहाँ पे वो SSD हमने इस laptop में लगा दी है और laptop अपना ऑन कर दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं SSD में हमारे विंडोज़ जो है ऑन हो रही है और यहाँ पे विंडोज़ हमारी खुल चुकी है और SSD में जो डेटा आप देख सकते हैं यहाँ पे यही डेटा मेरे इस हार्ड डिस्क में भी था, यही सारी फाइल। यहाँ पे इसके साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे वाईफाई का पासवर्ड भी ऑटोमेटिक कनेक्ट हो गया है, यहाँ पे हमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी वाईफाई का पासवर्ड। और एक एक चीज़ डेटा यहाँ पे जैसे था हमारी इस हार्ड डिस्क में सेम उसी तरह से कॉपी कर लिया है और ड्राइव भी हमारे तीन यहाँ पे हार्ड डिस्क में थी और ड्राइव भी यहाँ पे SSD में भी तीन ड्राइव क्रिएट कर लिया ऑटोमेटिक। बस यहाँ पे एक बात आप ध्यान रखिएगा, मैंने पहले भी आपको बताया था कि हार्ड डिस्क मान लीजिए आपकी 500 जीबी की है, 500 जीबी का SSD आप नहीं लगा रहे हैं, लेकिन आपके अगर हार्ड डिस्क में 200 जीबी का डेटा है तो वहाँ पे उससे ज़्यादा की SSD ही आप जो है रखिएगा, जिससे सारा डेटा आसानी से ट्रांसफ़र हो पाए। इसके साथ aomei backupper software का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो I hope आपको इस video में स्टेप बाय स्टेप और क्लियर डिटेल में आपको जानकारी मिल गई होगी किस तरह से अगर आपके laptop में हार्ड डिस्क या SSD जो भी लगी है उसमें कि विंडोज़ या अदर ड्राइव का डेटा एक दूसरी हार्ड डिस्क या SSD में आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं ईजिली, तो किस तरह से aomei backupper software के माध्यम से आप उसको जो है बहुत ही आसानी के साथ ये स्टेप फॉलो करने के बाद जो मैंने इस video में बताया है, आप विंडोज़ को और डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं दूसरी हार्ड डिस्क या दूसरी ड्राइव में। तो अगर इस video से आपको थोड़ा सा भी सपोर्ट मिला होगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करिएगा, क्योंकि आप लोग video तो देख लेते हो, आपका काम भी हो जाता है, लेकिन सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते हो आप लोग। तो यहाँ पे सब्सक्राइब करने में आपका एक रुपया भी नहीं लगता, लेकिन आप लोग पता नहीं क्यों सब्सक्राइब नहीं करते हो। और जो मैं इस video के माध्यम से आप सभी लोगों तक जानकारी देता हूँ वो भी बिल्कुल फ्री में, इसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पे आप लोग फिर भी सब्सक्राइब नहीं करते। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे जाके ऑल क्लिक कर दीजिए, जिससे हर video को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप हमारी video को देख के आप अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाएँ या फिर आप अपनी नॉलेज को और इंक्रीज कर पाएँ। और इसके साथ इस video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, जिससे जानकारी इस video के माध्यम से सब लोग जान पाएँ। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।